इस्टोन का प्रॉब्लम जो 11 इस्टोन थे उनके किडिनी के उपरी भाग पे पिसाप नली पे जहां एक तरफ 6 इस्टोन और एक तरफ 5 इस्टोन थे और आज जानते हैं उन्ही के मार्धम से और उन्ही के जुबानी कि उन्होंने किस तरह से इसका उप्योग किया कैसा उप् तो सर आपको यह इस्टोन की प्राबलम कब से थी इस्टोन के प्राबलम तो बहुत पहले से था अप्रेल के माह में तो मैं था इलाज करवाया वहां सनुब्राश कि तो बताए कि आपके दोनों साइड में लेट किदिनी और राइट किदिनी स्टोन है ना अने लेट किदिनी में श्टोन बतार है है जो सबसे बड़ा है वह सिक्स एम्यम का है तरके और इसमें ना राइट किदिनी में पाच इस्टोन बता रहे हैं उसमें से सबसे बड़ा इस्टोन है वहां दर्द इंजेक्शन लगाए और दर्द और कम हुआ कि वहां से मैं आया घर अपना सारंगड तो चलो एक बात पुरस आयरुएट में धी ट्राइक कर लिया जाए का है कि मैं थवाई टाक्टर के पास देया तो थवाई टाक्टर सर ने मेरे कोई वाला दवाई दिये तो यह दोना दवाई देखे मेरा फोनोगरा की रेपोर्ट अब शतम हो रहा है यह जो लेकिन इतना महंगर में लिया हूं करके मैं इसका यूज किया कि अध्याइब लिए तो यह दो आपने विस्वास के लिए ना आस्पीटल गया और सुनोग्राफि करवाया कहां में कराया है यह मैं राधा कृष्णा आस्पीटल गया तो वहां के अध्याइब बताये कि लेट खीदनी में एक फिस्टोन बता रहा है है तो मेरे को अच्छा लगा पर भिस्वास नहीं हुए इतना है इतना है तो ग्रींद में था ग्रूफ में था इस्टोन पैसे इतने जलदी खतम हो गये काय ते तो तो वहां भी रिपोर्ट में वही बत तो इस पर मुझे विश्वास और आक में तुरंद फिर और एक से तरी दुनों को एक डब और एक डब बखियां हूं और तब से आज तक मुझे अभी तर्दवर्द का पता नहीं चला है सब्सक्राइब करें लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे नहीं मैं तो संदेश देना चाहता हूं सरे जो इसके पियस्वारा जो है मुझे बहुत अच्छा सुट किया है पर आप लोग भी इसका उप्योग करें वड़ियां है जी बिल्कुल यह सभी साथ ही आप देख पाए कि हमारे सर ने जिस तरह से इसका उप्योग किया और आज पूरी तरह से इस्टोन की प्राब्लम से क्योर हो चुके हैं रियल में अम्रित है और लोगों की जवरत की है इसको लगातार उन्होंने डेड़ महना उप्योग किया था और डेड़ महना के बाद में उनको भरोसा भी नहीं हुआ तक मेरे स्टोन समापत हो जाएगा और उन्होंने सारंगड के राधा कृष्ण हास्पिटल में जाकर अ उनको भरोसा नहीं हुआ स्वास्ता के बारे में बात है एक बार चेक करा लिया जाए तो सर को बताया कि पूरी तरह से आपके सरीर में किसी प्रकार का कोई असुविधा नहीं है खेड़ी ने एकदम स्वस्त हैं मजबूत हैं आप काम कर सकते हो केवल एक छोटा सा इस्टो और अच्छे हैं तो धन्यवाद दोस्तों सभी साथियों को नमस्कार इसका उप्योग करें एसलेपेस वेलनेस का और अपने लोग झाल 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 झाल